कुनम नमासुदेविया आज की अपने इसरे का बहुत सुनर विशे है और वहें विषय है जिसका नाम है समौसेरन समौसरन सबने सुनरा होगा इस समाउसरन क्या होता है? इसकी रचना कैसी होती है? और यह समाउसरन किनके होता है? किस तरह का होता है? इस सम्बंदी अनेक तरह की जिग्यासाएं सभी को होती हैं, होना भी चाहिए. जोग की जिन भगवान को पूजते हैं, जिन तीर्थंकरों का स्मरण कते हैं, उन तीर्थंकरों के इस समाउसरन होते हैं, तो हम जाने तो सही इस समाउसरन क्या है? कैसा होता है? इसके अंदर क्या-क्या होता है? और एक किनको प्राप्त होता है? किस कारण से प्राप्त होता ह एस सारे विषय आज की इसक्कषाम में हम इतना बन सकेगा प्रियास करेंगी. देखा जै तो ये विषय तो बहुत विषाल है, कई घंटों का है, लेकिन आज की इस चोटी सीमा में ही बहुत संचेम है, लेकिन फिर भी इत्तम जानने का प्रियास करेंगे. आप तो हो सकता है सुनते-सुनते संबंदी और ये नेक जेकियास आएं, खड़ी हो जाएं, तो ठीक है, उनका भी प्रयास करेंगे, समाधान हो जाए अच्छे से, ऐसे पहले से ही एडवांस में मेरे पास 20 प्रशन आ चुके हैं, स्रोताओं के द्वारा, जिनका समाधान दी यंत में दिया जाएगा, और अवपन प्रारम करते हैं, समाधान की रचना, सबसे पहले देखते हैं, यह समाधान किनके होता है, वह जानते हैं, यह समाधान की रचना तीर्थंकरों के होती है, तीर्थंकर के अलावा अन्न किसी भी भगवान के भी, अरहंतों के भी, किसी क यह भी जो बहुत सारे अरहंत हो गए चाहे बाहुवली भगवान हो चाहे भरत जी भगवान हो चाहे और भी यन्येक गामचन जी भी भगवान हुए हैं। और किसके बन पर करते हैं, हरसे, इंद्र, अपार, वेरू पर ले गए कि सोलह कारण भावनाओं के चिंतन से, जिन्होंने तीर्थंकर प्रकृती का बंधे किया है जिन्होंने जगत कल्याण की भावना भाई है, कि संपूर जगत का कल्याण हो जाए, सभी जी उस सुखी हो जाएं, कोई भी इस संसार में दुखी ना हो इस तरह की उत्रिष्ट भावना भाने वाले जिमां के चिर्थंकर प्रकृती का बंध होता है और तीर्थंकर प्रकृती का जब बंध होता है, उसके फल में जब बे केवल ज्यान प्राप्त करते हैं, केवल ही हो जाते हैं गुरिस्थानों की बेक्षा से देखें, तो ते रहए गुरिस्थान में पहुँच जाते हैं, तब उनके समव सरण की रचना हो जाती है कैसे हो जाती है, कोन करता है, यह बात अपन बाद में करेंगे, सबसे पहले देखते हैं, यह शब्द जो है ना, समव सरण, इसका अर्थे क्या होता है देखिए, अपने पास स्लाइड भी है, पीपीटी की वस्ता भी है, उसके माद्यम से भी अपन जानेंगे, कि समव सरण क्या है देखा जाए, इसका उचारण कई बार अपन समव सरण भी करते हैं, समव शरण भी करते हैं दोनों ही ठीक हैं, शास्त्रों में समव सरण भी मिलता है, समव सरण भी मिलता है, और समव सरण भी मिलता है, बहुत सारे इसके नाम है ये वास्ताव में एदिस का सामा नर्थ करें सीधा साला, जो तीर्थंकर भगवान की धर्म सभा होती है, जहां पर उनका प्रवचन होता है, उसको कहते हैं समाव शरण. अब जैसे लोकेक में हम देखते हैं, जबी हम बर्तमान में देखते हैं एक लोग की धर्म सभा होती है, जहां पर प्रवचन होता है, स्वाध्याय होता है, तो ऐसा जहां प्रवचन हो स्वाध्याय हो, उसको हम धर्म सभा कहते हैं, ऐसे ही तीर्थंकरों का जहां पर दिब उ दिखाई दे रहा है। मैं ऐसा कहीं नहीं होता, किसी का नहीं होता, ऐसी धर्म सवहा, किसी की नहीं होती है। आपन देखते हैं इसके बारे में जानते हैं। यह सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है। और लिखे हुए में अपन को दोनों ही बात हैं। एक लिस्निंग भी हो रही है और अपन आखों से देख भी रहे हैं। तो दोनों काम चलेंगे तो वह जल्दी से सवन जाएगा। देखिए। अपर बैठकर तिरियंच मनुस्य देओ। सभी जी उसमाओं से शरण पाकर दिव्द्धवनी का स्रवन कर सुक्सांती का अनुभव करते हैं। उसे समोश शरण केते हैं। अभी की तो हमने सभाय देखी हैं। वरतमान की सभाओं में जादा है ज्यादा बैठेंगे तो मनुस्य बैठेंगे। जैनों की सभाय होंगे तो जैन बैठेंगे। अजैनों की सभाय होंगी तो इसमें अजैन बैठेंगे। मनुस्य बैठते हैं। सब प्रकार के जैना जैन सब बैठते हैं, अगवान महाविर स्वामी के समोशन में तो कौन आये थे, वो ब्राम्मन गौतम बाद में भले जैन बन गये, लेकिन सब आते हैं, कोई भी आ सकता है, मनुस्र मात्र किसी भी जाती का हो, कोई भी मनुस्र हो, यहां तक की अंधा लूला लंगड़ा हो, वहां तो बलकि कोई ऐसा जाए, तो सब ठीक हो जाता है, समोशन का चमत्तार है, अंधा लूला लंगड़ा भी सब ठीक हो जाता है, पहरा हो तो उसको सुनाई देने लग जा अंधाओ तो दिखाई देने लग जाए, इस चमत्तार होता है समहुसरान इस सभागा, तो मनुस्र दो पहुंसते ही हैं, तिरियंच भी, और कुत्ता, बिल्ली, शेर, चीते, भालू, गाय, बक्रियां, सब के सब वहां पहुंस सकते हैं, कोई बादा नहीं, और देव भी आखरने, तो समहुसरान में असंख्यात तो दिव पहुंसते हैं, और मनुस्रे त्रियंचों की संख्या भी बहुत ज्यादा है, कि तीन गती के जीव अहां पर पहुंच जाते हैं, सिर्फ एक नार्गी ही अभागे होते है, जिनको समहुसरान में जाने का उस सरफ गातर नह तो उसका भी हम विचार करें तो यह जो समवश्रन सब्द है सम उपसर्ग के साथ आओ और उसमें श्री शामरी लगा देंगे श्री धातु से लिवट प्रत्या करने पर समवश्रन सब्द बनता है देखिए यहां पर लिखा हुआ है नीचे लिखाए देखिए समवश्रन स्री धातु से बनता है रक्षा करना अर्थात जहां पर सभी जीओं की संसार दुखों से समान रूप में रक्षा होती है उसे समवश्रन के देखिए रूपर भी क्या लिखा जहां समस्त भव्व प्राणी भगवान की दिव ज्वनी के कि आउसर की समान रूप से प्रतिक्षा करते हुए बैठते हैं, उसे समोसरन करते हैं, जहां पर संसार की दुखों से रक्षा होती है, वैसे समोसरन है, मन जो जी भगवान के समोसरन में पहुँ जाए, उसकी दुखों की नईयापा, दुखों से नईयापार हो जाती है, ऐसा समयशन होता है, और देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे पीपीट यह पन बढ़ाते हुए देखते हैं, देखें, समयशन की रचना कव होती है? तीर्थंकर को केवल ग्यान प्राप्त होने के पश्यात दिव्यत ध्वनी है तू समश्रण की रचना होती है मन भगवान को केवल ग्यान हो गया तीर्थंकर को केवल ग्यान हो गया अब उनके ऐसा पुन्न का विसेस उदय होता है, उस पुन्न के उदय से उनके विसेस्ट प्रकार की धर्म सभाग की रचना होती है, जिसको समश्रन कहा गया है, अब इरकना कहा होती है, समश्रन की रचना कहा होती है, देखते हैं, आगे, तिर्थंकर भगवान को थेवल ज्यान की प्राप्ति होते ही कि आकास में 5,000 धनुस देखो आजकल तो धनुस तो किसी को समझ में आता नहीं ज्यादा से ज़ादा आता होगा धनुस का मतलब क्या समझते हैं वो रामचंजी चलाते थे धनुस वो रावन चलाता था धनुस, वो बाला धनुस, एक तरह से माप है, ये धनुस जो होता है, ये चार हाथ का एक धनुस होता है, और एक हाथ डेड़ फिट का होता है, यदि हम इसका पूरा कैलकुलेशन निकाले हैं, तो चार हाथ का एक धनुस, तो पांच यार धनुस में कित तो इससाब से 5000 धनोस्त में 30,000 फिट हो जाते हैं इतनी उंचाई पर अधर पर उस पर किसी का बेस कोई जमीन पर नहीं होता अधर पर ही वह समोशनन की रचना होती है उनके आसन के नीचे समोशनन की रचना होती है बने क्या गजब है कि ऐसा समोशनन 5000 धनोस्त में 30,000 फिट अपन देख रहे हैं देखी आगे बढ़ते हैं समोशनन की रचना कौन करता है तो बताते हैं सौधर्म इंद्री की आग्या से कुवेर दिक्रिया के द्वारा तीर शंकरों के समोशनन की रचना करता है मैं देखो तो कितना महान सौधर्म इंद्र वह आग्यां देता है कुवेर को भजी जाओ वहाँ पर तीर शंकर को केवल यानुत्पन हुगा है वहाँ पर दिव्य समोशनन की रचना होना चाहिए और सब में ढोल पिटवा दो कि सारे के सारे देव समोशनन में जाके भगवान की जिद्विद्वनी का लाव लेंगे और मनुस्य भी आएं क्रेंची भी आएं जो भी आएं सबका स्वागत है कोई भी इससे अच्छूता ना रह जाए क्योंकि यहाँ पर तो भगवान की द्वारा जो तत्तो निकलने वाला है उससे सभी के कल्यान की बात होने वादी आगे देखते हैं समोशनन की रचना किस आकार की होती है देखें गोल आकार की होती है मने पूरा गोल आकार में होता है अभी अपन चित्र दिखाएंगे उसे चित्रे के आधार से भी हमें ख्याल में आ जाएगा यह जो दिखाई दे रहा है गोल यह पूरी गोला कार समाउसरन की यह भूमी दिखा रहे हैं देखें समाउसरन में आठ भूमियां होती है यहाँ पर नाम दिये हुए है चैत्य प्रासर भूमी, खातिक भूमी, लता भूमी, उपवन भूमी, द्वाजा भूमी, कल्पब्रक्ष भूमी, हवन भूमी और स्रीमंडब भूमी अपने नाम को इसार्थक करने वाली आठ भूमियां है जैसा इनका नाम है, वैसा ही उसमें उस तरह की वास्ता होती है पन देखें अहाँ समाउसरण में जो आठ भूमी, स्रीमंडब भूमी होती है उसके बीचों भी, कीन कीठों से यक्त गंधकुटी बनी होती है अभी हम देखें कि गंधकुटी कैसी होती है इसको गंद्यकुटी क्यों कहते हैं, उसमें तीरसंग करभगवान पदमासन में वराजवान होते हैं। देखें आगे, देखें यह गंद्यकुटी। बिलकुल बीचों बीचे इस समोसरण है। इस समोसरण में यो आठी भूमी है। स्रीमंडब भूमी जो बताई थी। उसमें इस तरह की बारा प्रकारी की सभाएं लगती हैं। और बारा सभाओं में कौन-कौन बैठता है। किस तरह से बैठता है। उसमें पूरा बताया है। यहाँ पर नम्मर डले हुए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, शे, साथ, आठ, नोदस, ग्यारा, बारा सभाओं हैं। और बारा सभाओं में पहली सभाओं बैठता हैं। पाँची में भवनवासी देवी। पाची में ब्यंतर देवी, छटे में भवनवासी देवी, साथे में भवनवासी देओ, आठे में ब्यंतर देओ, नौवे में जोतिसी देओ, दसे में कल्पवासी देओ, क्यारहवे में मनुस्य और बारहवे में त्रियंच, इस तरह से ए 12 सभाएं वहां पर लगती हैं। इनमें इन सबका विस्तार भी दिया है, ये सभाएं कितनी बड़ी-बड़ी होती हैं, इनमें चारों तरफ से एंट्री गेट भी बने हुए, लिखा न, महावी थी, चारों तरफ, तो जो महावी थी हैं, ये महावी थीयों की चर्चावी यहां भी आईगी, ये समझ दो अनुस्त रेंचे और वहां से सभी अनदेओ, वहां जाकर एंट्री कर जाते हैं, देखिए, यहां पर चित्र बना हुआ है, नीचे लाएं थोड़ा सफिर से वापिस, इसको, हाँ, ये बाला वास, समोचन की दूनी, ये कि यहां पर जो दिख रहे हैं, आपको चारों वाइट वाइट वाले, बीचों बीच, ये हैं आपकी बीथियां, बीथियां माने गलीयां, रास्ते, ये रास्तों से, चारों तरफ से, सब तरफ चारों तरफ गेट होते हैं, और उन गेट के थू ही, माने उनमें से निकल कर ही, ये सभी जीव, इस समोचन में प्रविस कर और समगषरन प्रविसकर के आठ भी भूमी में जाकर दिव्य द्वानी कलाव लेते हैं। प्रारम की सात भूमियों में यक्ते द्वानी कलाव नहीं मिलता। वहाँ क्या-क्या विवस्ता है, सात भूमियों तो वास्ता वें। वहां पर तो बहुत सारे समझदू एक तरह से गार्डन है, सुन्दर सुन्दर भवन है, और उकुबन है, और इतनी सारी आकर्षन के कैंद्र है, कि कई जीव तो ऐसे होते हैं, जिप पंचेंद्री विशय भूगों की आदत होने से वहीं पर अटक जाते हैं, और वहीं पर अ अटमान में, कि तई लोग शिवरों में जाते हैं, तो शिवरों में जाकर, वहां पर क्या करते हैं, कौन सी जगह पर शिवर लगना है, अच्छा, वहां, मुंबई में, दिल्ली में, वहां, अच्छा, वहां पर भूमने का क्या है, वहां पर अपने बिजिनिस का क्या है, बहुत सारी लोग तो वहाँ पर ठहरते हैं, अपने घूमने घूमने की वरस्ता बनाते हैं, करी लोग खाने पीने की वरस्ता बनाते हैं, करी लोग वहाँ पर इधरोदर का अपना काम निकालते हैं, धर्म कलाब नहीं लेते हैं, फस जाते हैं, कोई खाने पीने में, कोई करते हैं तो यहां वा भूमियों में ही फुजा जाते हैं और आगे वढ़ने का विचारी लेकिन जो अपना कल्यान होना है ऐसे ही जीव. वह आठवी भूमी में पुश्ते हैं और दिरक्पदवनी का लाब लेते। चलिए आगे बढ़े अब इसमें सीडियों की चर्चा पांच हजार धनुस की उंचाई पर पहुँचने के लिए समाउस रणे की चारों दिसाओं में 20 हजार सीडियां होती है देखिए सबसे पहले इसमें थोड़ा समझें कि पहले नमबर तो हमें जाने कि जो समाउसरन है प्रथवी से एक हाथ उपर रहता है इसमें भी आए गए आएगा लेकिन मैं यहीं बता देता हूँ तर अपर आपन वहां पढ़ लेंगे प्रत्वी से एक हाथ तो ऊपर रहता है और वहां से लेके पूरा समोशन बना हुआ होता है और सीधा 5000 धनोस की उचाई पर जाकर पूरा कंप्लीट होता है और 5000 धनोस उपर तक वहां पर चड़ने के लिए 20,000 सीधियां बनी होती है और ये 20,000 की 20,000 सीधियां एक साइड नहीं होती है चारों तरफ होती है वाने पूर पश्यमुत्तर दक्षन चारों देसाव में 20-20,000 ऐसी को मिलाकर 80,000 सीधियां होती है तो एक तरफ से 20,000 ये सभी सौने की बनी होती है लेकर इनकी विसेष्टा है कि ये सभी जो 20,000 सीधियां होने पर कई लोगों को ऐसा लग सकता है कि सभी लोग समोशना में जाएंगे सुनने के लिए 20,000 सीधिय कैसे चड़ेंगे सम्मेश सिखर जी की गिर्णार जी की तो इतनी सी है उतने में पसीना जाता है कि 20,000 सीधियां चड़ने में क्या होगा बढ़ाने की जरूत नहीं है वहां पर बहुत बढ़िया जो लिखा ना एक्सलेटर की तरह है जैसे अपन देखते ना कहीं पर मौल में जाते हैं या रेलवे स्टिशन जाते हैं अपन कहां चड़ते हैं वहां तो सीधियां चड़कर मुखे तोरानदवार से भीतर जाने पर यह माने स्टम में दिखता है तो 20,000 सीधियां तो अंतर मौत में चड़ जाते हैं चमतकार है तो वहां से चड़े तो मुखे तोरानदवार दिखता है तोरानदवार कैसा क्या होता है भी इसमें वैसे बना हुआ पर इस तरह का ऊपर मंदर की और गेट पर इस तरह का कई लोग ऐसा बना देते हैं कई लोग ऐसा बना देते हैं तो एक अला तरण ऐसा तोरण दवार देखता है और चार उन्दे साहों में है समवसरन में जहां से 20-20,000 सीड़ियां होती हैं तो सभी तरफ से एक-एक ऐसे तो पर अधम दवार वहां पर पाए जाते हैं अब देखंव समवसरन की चारूं सीड़ियों के सामने 4 मानश त्मभ होते हैं मान श्थम्म को देखते भी मिथ्या द्रुश्चियों परुमान गलेत हो जाते हैं तथा सम्म्मेक्ति की फ्राप्ति हो जाती है अथवा मान स्थम्म आपको देखने से मिभ्या द्रष्ट्रियों का मान स्थम्भय तो हो जाता है मान तुक मなら tutte कि धकका लगता इसलिए इसको मान इस्सथम्भ कहते है लिए ने चलतों कि इस्जा होगा भुपने जो इद्र भूती गोतम है the protection in Indribhuti Gottam को को जो शने जब कहा था उनसे जो इंद्र जब इनको लेने गए थे ना तो Indri भूति गतं ने गाह हम आप के गुरु से ही चर्चा करेंगे इस संबंदी तो यहां पर JUड़ है समोश्रन में को समोश्रन में आते ही एंटरी गेट पर ही पहुँचे ही अभी 20,000 सिरी चड़ए उपर पहुँचे ही है हुँन को मान इस्थम में दिखा अभी असली समोषवर्शन पहुचे नहीं देखा जाना है लेकिन अभी तो ये अभी एंट्री गेट पर पहुँचे हैं अभी तो साथ भूमियां पार करके आठ भी भूमी में जाना है वहाँ पर सभा लगती है तो यहाँ पर गेट पर ही पहुंसते ही मान स्थम्ब को देखकर उनका सारा घमंड चकना चूर हो गया उनका मान एक्तम स्थम्बत हो गया वहीं थम गया समझे हो जैसे साफ सुंग गया हो इसलिए मान स्थम्बत हो जाता है इसलिए इसको मान स्थम्ब कहते हैं वहीं मान गल गया और उनको सम्बत दरसन जीप राफ्ट की लोग भी माने सम्मे के मूल भाग में तथा सबसे उपर के भाग में अरंत भगवान की चार प्रतिमा हैं देखो यहाँ पर आपको देख रही होगी उपर उपर की और प्रतिमा है अरंत भगवान की नीचे नीचे हम मूल में भी दिखाई दे रही हैं इसमें सिद्ध भगवान की प्रतिमा लेखा, तो देखो ऐसा है, कहीं अपने ग्रंथों में सिद्ध भगवान की प्रतिमा भी मिलती है, ऐसा लेखा है, और कहीं अरहंतों की भी लेखा है, तो इस तरह ऐसे दोनों ही चलती हैं, कोई देखर नहीं है, और इसमें भी विसेश् प्रतिमा और सिद्ध भगवान की प्रतिमा में थोड़ा संता रितना विसे जानना कि अरहंत भगवान की प्रतिमा जहां होगी उसमें अश्च प्रातिहारी होंगे और सिद्ध भगवान की प्रतिमा जो होती है उसमें अश्च प्रातिहारी होती है एक बात दूसरा एक और अ अपने आवरतमान में एक साचे टाइप में वो सिद्ध भगवान की प्रतिमा बनाने लगे हैं लेकिन वास्तों में नियम तो ए है कि वो वास्तों में वो प्रतिमा का रूप नहीं है प्रतिमा तो जैसे अरहंत जैसी बनती ना ऐसी ही सिद्धों की बनती है शास्त्रों में ऐसी प्रमाण हैं, ऐसी वंती उसमें अश्चे प्रातिया नहीं होते हैं, इस सिद्ध प्रतिमा यहाँ पर देखें, एक कम नीचे नीचे यह दिख रही है, इस सिद्ध प्रतिमा मूल में, चारों लिसाओं में सिद्ध प्रतिमा हैं, और उपर अरहंद प्रत प्रश्नों के आधार पर अच्छा तो भी हम मतलब 40 मिर्ट तक किसको पूरा करते हैं फिर 20 मिर्ट अपने प्रश्न उत्तर के अधार चलेगा वह बीच उसमें भी 40 मिर्ट रहेंगे उसमें भी 40 मिर्ट रहेंगे आपके जतना चाहेंगे आपके शलाज सब्सक्राइब यह प्रश्नों के अधार से लिए ठीक, की ओके चली आगे बढ़ते है अब देखें, आठवी भूमी यहां पर बता रहे हैं, आठवी स्रीमंड भूमी अपने देख चुके हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें और जितना लगेगा अपन देखते जाएंगे, इस आठवी भूमी यह जो बनी हुई है, इसमें फिर से बताया गया है कि कौन सी भ बढ़ता है, यह पूरा एकड़म सिस्टमेटिक यहां पर चित्र की आधार से बतागिया गया है, इसमें और खास वसेष्टा, कि यह आठवाओं में सब तरफ से गहर के बैठे हुए है बढ़ते हुए हैं, तो ऐसा लगता है बढ़ता है, बढ़ता है बढ़ता है, बढ़ तो एक तरफ बैठे होंगे, एक तरफ देख रहा होंगे, तो सबको चहरा नहीं दीखेगा, बहुर दिश्टर्वेंस होगी, ऐसा नहीं है, वहां पर बारा सभाव में से देखें यहां पर, भगवान को महने देखने वाले देख रहे हैं, यहां ए विसिस्ट चमतकार एसा होता है और भगवान सभी दिसाँ एक तम सामने जैसे के हमारे सामने बैठी हुए अजी सिस्ताों है कई लोगों को ऐसा भी लग सकता है नहीं नहीं वो तो चार्डशाँ में अपने मानश्तम में देखा होगा चारडशाओ बना देते हैं, तो ऐसा भी चर्चा में लोग बोलते हैं, कहते हैं, तो चार दिसाओं में चार होंगे, ऐसा नहीं है, चार दिसाओं में चार ऐसे कह देते हैं, अत्वा बना देते हैं, वो अलग बात है, लेकिन सभी दिसाओं में जो बारा दिसाओं में बैठे ना ये सभी, तो सब जगे इनको bemul समीद साउ में एक यह से सामने जैसे भगवान मुझे ही देख रहे हहा हुआ है इस शुर्दि पारा तरफ हैं तो बारा तरफ उनके मुख दिखेंगे पचास साइड सब विलकुल सामने ही मुख दिखने वाले होते हैं इस तरह की वस्ता हुटती है, यह वहां का चमतकार है, किसी कुछ डिस्टरवेंस नहीं, और ऐसे असंध्याद जीव बैठते हैं, तो एक दूसरे को उसमें तकलीप भी नहीं होती है, आराम से जाके उत्वी जगए पर बैठ जाते हैं, इसमें भी और विसेज जानें, कि दूसरे जो तीर्थंकर आये, उनके समाउस्रण का विस्तार आरा ही योजन घटा, पर अगले-अगले तीर्थंकर के घटा गया, अन्ते महावीर भगवान के समाउस्रण का विस्तार एक योजन का बचा, इस तरह की विसेजता जानना चाहिए, देखिए, अब इसमें दूसरी पीट पर दोजाएं तसा नाव निदी सोभायमान होती है, तीसरी पीट के उपर गंदकुटी होती है, जिसके मदमे सिंगासन होता है, अच्छा, इसमें एक कुछ चीजें और जान लें, जो पहली पीट है, प्रतम पीट पर चार दिस्ताओं में, अस्टमंगल और यक्षेंद्र अपने सर पर धर्मचक्र दाण करता है, इसमें एक और अपन जाने है, जब जो मनुस्यादिक जीवाते हैं, सीडियां चड़के, तो जब आठवी सभा में जब पहुंचते हैं, तो यहां पहली पीट पर वहां पर द्रभबादे के होती है, उसके द्वा यहां होती है, इस पहली पीट पर चड़कर प्रदिक्षना देते हैं, तीन, एवी और मिसे सब बन जाने है, चली आगे बढ़ते हैं, अब देखें यहां पर पीट को थोड़ा और दिखा दी है, इस पस्टर, जहां पर भगवान दराजमान होते हैं, उसके नीचे क्या वि हैं, दूसरे पीट में चार सीड़ियां हैं और तीसरे पीट में फिर चार सीड़ियां हैं, और इनका सब बता दिया, कि पहला पीट सुंचाई में आठ धनों सुंचा है, फिर दूसरा पीट चार धनों सुंचा है, पर तीसरा पीट फिर चार धनों सुंचा है, इस तरह की आज आगेबढ़ें, अब देखना है गंð कुटी, एक गंध कुटी क्या होती है , गंध कुटी नाम क्यों है इसका गंध माने, इसमें बिवित्त रहके पदार्थों की सुगन्ध हाती है, खुस्तू जैसे चंदन की रहती है, इस्टरहिकी बहुत प्रकार की सुगंधाती है इसलिए इसको गंदकुटी नाम दिया गया है अब इसमें भी देखें सिंग इस गंदकुटी में जो तीसरा पीठ है उसके उपर सिंग हासन के उपर सहस्त्र दल प्रस्विकाय कमल होता है जिसमें सो दल होते हैं प्रसवी का एक कमल है अभी इसमें दिखाएंगे नेचे चित्र में तीर्थंकर देव के पीशे देव निरमित प्रसवी का एक असुक्रतो होता है और तीर्थंकर भगवान उक्त कमल से चार अंगल उपर अधर आकास में बिराजमा रहते हैं, और भगवान भी उस कमल पर नी वेठते, कमल के उपर चार अंगल उपर ही अधर में रहते हैं, इस तरह की विस्यस्ता, देखें आज चित्र में नीचे, देखें, यह गंद कुटी, इस गंद कुटी में तीनो पीठ बता दिये, औ और फिर इसके उपर, तीनो पीठ के उपर यह गंद कुटी जो यलो यलो दिख रहा है, चौकोरसा यह गंद कुटी है पूरी, उसके उपर एक कमल दिख रहा है, और कमल से भी चार अंगल उपर तीर्थंकर भगवान राजमान है, और यहां पर इस सारे जो लिखे हुए है अश्ठे परातिहारी हैं, अने सिंगहासन है, दुन्दुभी है, दिव दिध्वनी है, भामंडल है, सोक प्रक्षे, चमर है, छत्र है, पुस्परश्टी है, यह सब के साव यह अश्ठे परातिहारी होते हैं, तो सब इसमें दिखा दिये गए, और किसकी कितनी उचाई सब के पास है, प्रक्षे, अच्छा, इसमें एक चीज और आपको थोड़ी जानकारी के लिए वता दें, कि जो समभव स्राण की जो उंचाई है ना, अपन कितनी मान रहे हैं, पांश यार धनोस, यदि सूक्षमता विचार करें, तो ये पांच हजार नोसो सत्तरा धनोस, जो चार अंगुल ऊपर, तो सिर्थनकर वगवान जो होते हैं, वो कितने ऊपर विराज्मान हैं, पांच हजार धनोस उपर नहीं, पांच हजार नोसो सत्तरा धनोस, स चार अंगुल ऊपर है। कोई कह सकता है कैसे देखो कि समौशन जमीन से तो एक हाथ उपर है और वहां से लेके 500 योजन तक 500 योजन तक पूरा का पूरा उपर तक बनाऊगा समझे लो यह मंजल रूपए अब 500 योजन तक उपर तक गया है उसके बाद अपने देखा था उसके बाद आठ धनों सुची पहली पीठ है चार धनों ऊपर उची दूसरी पीठ है फिर चार धनों सुची इसरी पीठ है फिर उसके ऊपर 900 धनों सुची गंदों पुटी है फिर दूसरा दिब्वे ध्वनी किस दिसा की तरफ सभी दिसाओं की तरफ किरेगी कुछ बादा नहीं है गंधर देव किस दि वो भगवान की दाही नहीं हो और राइट हेंड साइड रहते हैं तो भगवान तीरतंकर भगवान गंधर के भगवान राइट साइड में होते हैं इस तरह की वहां पर विवस्ता होती है बाने लेफ्ट साइड में गंदर हो जाएंगे और राइट साइड में तीर संगर भगवान नमर दूसरा प्रस्म है केवल गयान के बाद जने अंद्र भगवान की काया में भी परिवर्तन आता है क्या कोई परिवर्तन नहीं आता जितनी काय मानि पाँच फिट्के के दी हैं पुदारन के लिए पर एक जामबल तुप हिएवाल गयान और पर पदा हैं एसा नहीं कि केवल गयान होगे तो 10 फिट्के होगे ऐसा नहीं होगा जितने हैं उतने ही रहते नम्मर तीन, सामान मनुस्य की काया फिर बड़ी होती होगी могसर यह प्रस्त नहीं होगा मैंने जितने मनुस्य वहाँ पर हैं उससे उनकी हयट घटी बढ़ती या कुछ हो ऐसा नहीं भगवान की जितनी उतनी रहेगी मालो अपने सबसे पहले नमर के तीसंग करते अजितना आधिनाथ भगवान और 24 में नमर के महावी रहगवान तो पहले नमर के भगवान की 500 धनुस थी तो 500 धनुस और महावी रहगवान की साथ हाथ थी तो साथाथ और मनुस्त उनके काल में जैसे थे, जितनी हाइट वाले थे, उतनी हाइट वाले रहते हैं। अनेक जीवों को होता है, बहुत जीवों को होता है, लेकिन सबको ही हो जाएट ऐसा नहीं है। और दूसरी जगहे पर तैयार होता है, तो वहाँ पर जो प्रतिमा होती हैं, यह कहां जाती है। इस संबन्दी तो हमने देखने का प्रयास किया, यह दब भी नहीं मिला, क्योंकि यह तो जो पूरा समाश्रण है, यह विक्रिया से निस्पन होता है। यह अपने जो कोवेर इसका निर्मान करते हैं, तो प्रथक विक्रिया से निर्मान करते हैं, तो विक्रिया से ही संपन होता है। तो हम प्रतिमा कहा से लाते हैं, फिर कहा कर देते हैं, इस तरे की चर्चा पढ़ने को नहीं मिली। अगला प्रस्म है, इस अजार सेडियां चड़कर जीव पहली भूमी तक पहसता है, या आठमी भूमी तक, पहले तो एंटरी गेट पर जाता है, मानस्तम मिलता है, फिर वहां से फिर क्रम से, पहली भूमी, दूसरी भूमी आधी रहती हैं, तो सबसे पहली भूमी पर पर आप एक और प्रस्ने काया से क्या मतलब है केवली जीव का केवली जीव होता है और प्रस्न तोड़ा साथ पटा लगा पूशना चाहते हैं करते हैं यहां पूशना होता ही सामान्या मनुश्यी गाया फिर वाँ अपटी नहीं पते हो यहां लुक्ता है अब ठाधी यहां करेंदवी जीव हुता है या और अपसका प्रस्ना अमेनाक्षी कुछना चाहरे हैं, एक मेने अक्षी कुछना चाहरे हैं. आपकाना फ्रश्टाइब मैं पूछ रहे हिए डिव्याजीं, कि डिव दिव प्रूछ रहे हैं. कि समोश्रन वो पुछते हैं वो इत ये शरीरष ए बाते हैं सभी आत्मा को इस में रहती है और आत्मा के शरीर भी माले जैसे हम लोग जैसे है न है सभी वहाँ पर चले जाते हैं ऐसा है वैम अच्छा प्रस्नन है बड़ी अ कोई बाती जनरल था लेकिन ऐसे प्रशण हो भी सकते हैं किसी को ही अब अगला प्रसन है बीस जार स्थीरी के बाद समोषण आता है या पूरे समोषण में इस इप शेडिया बहत अच्छा प्रसन है करि लोगों को ऐसा लग पदल मी चलता क्या है जक्कर कि भीसेजार श्रीटियाँ चुछेजेटे उसके उपर समउसरन मेलेगा कि पूरे समउसरन में जहाजा नीचे से इपी सेजार सेढियां देखना जाए, तो ऐस समझ लो, एक तरह से नीचे से ऊपर तक की मजल है। पूरे कहां तक 20 000 तरह तक और, sorry, 20,000 शीडियां जितनी हैं वहां तक, तो ए 5,000 धनुस तक की पूरा मंजला है, तो सीडियां नीचे से उपर तक हैं, तो समाउसना तो देख जाए, नीचे से उपर तक ही है तूरा, लेकिन अपन असली समाउसना देखा जाए, तो उसको कहते हैं, जहां पर धर्म सभा ह होती है लेकिन ये भी समाउसना ही है, कैसा अज़रन चाहिए तो 2000 सीडिय के बाद समाऊसना आता है या पूरे समाउसन, पूरे समाउसन में 200 सीडियां हैं पर उसके बाद में धर्म सभा वाद में उपर बहते हैं अगला पुष्टे है लेकिन कोई विस्ष्ट महापुरुस पहुच जाये चक्रवर्ती पहुचे के मालुक वाने इन तीन और टाइम के अलावा पहुचे के तो ऐसे जो महापुरुस होते हैं पहुचे के निम्यत्य से जिबवध्वनी और भी वार खेर जाती है तो ऐसा प्रभाँ होता है महापुर्सों का सामान नहीं होते हैं और टीर्थंकरों की जिबवध्वनी इसपेशली उनके लिए खेर जाती है वह अब भार भी खेर सकती है ऐसा भी है समय उस्षण मैं जिनालों खरते हैं कि बिल्कुल रहते हैं बहुत प्रकार के मैनने मानस्थम्ब में तो देखे ही थे इसके लाज़ हुआ और ही बहुत सारी चैतर प्रासाद वह बीच गूपने ब्रक्षए हैं और ब्रक्षपर जिनाला है रस्के में भी जिनाला है ऐसे भी अगला प्रश्ण है रहते हैं मानस्तंब में तो ही वहाँ पर भी इने अन्नाष questo कि घञ करता हूं कि भगवान की दिब्विध्वनी जब खिरती है तो उस समय दिब्विध्वनी खिरती है तो सीधा उसे दिब्विध्वनी से वहाँ पर बैठे जीवों को लाव नहीं होता क्या बात करते हैं? हमने तो अभी तक एहीं सुना था आइसा ही है क्योंकि भगवान की जो गाणिये बहुत कठेन होती है, कठेन का मदलब बीजाक्षा रूप होती है, तो वो किसी को समझ में नहीं आती, जब वो दिप्विद्वानी खिरती है तो बीजाक्षा रूप होती है, उसको गणधर ही जह सकते हैं, क्योंकि गणधरों में यह ऐसी स दिर्पिद्वनी को जहिलने वाली गंधर नहीं थे, सामान मनुस्ति की बस की बात नहीं है, वो भासा समझ में आ जाये, तो वो बीजाक्षा रूप्त होती है, तो गंधर ही, जो गंधर 63 रिद्धी के धारी होते हैं, 63, तीर्थंकर होते हैं, अरंत परमात्मा होते हैं, तीर सकें, और उसको समझने के बाद, ये गंधर, उन जो भीजाक्षर होते हैं, उन मैंसे अर्थ से निकालकर, उनका एक सूत्रवद रूप में ज्वादसंग की रचना कर देते हैं, अंतर मूद में, और उसके बाद, फिर जनरल भासा में, फिर गंधर लोग सब को समझाते हैं कैसा इस थोड़ी से नई है ध्यान से सुनना, बन तीर थंग कर तो उनकी दिब्द्ध्वनी होती है, लेकिन उससे डारेक्टर लोग नहीं समझते, उसको गंधर जेलते हैं, और उसमें भी देखा हैं, कैसा कैसा इसका स्वरूप है, उसमें अनन्त पदार्थ को बताने वा यह भी सर्वथा ओमकार मही ही होती हो, ऐसा नहीं है, यह ओमकार तो उन बीजाक्षरों का एक बीज है, ऐसे और भी बीजाक्षा रूप होती है, हम सर्फ सोचते हैं वस ओमकार मही होती है, अपन ने पंच कल्या आज देखे हैं, कहीं पर भी, तो कैसी आवाज नकलती है, ऐसा सुछते हैं, ओमबस रूपनी होती, और भी जीजाक्षार होते हैं, फुन्दूप होती है, तो गणधर उनको जहले ने के बाद, फिर वे समाउस्ण में सब को पताते हैं, और फिर वहाँ पर जो कुछ एक मागध जात्की के देव होते हैं, वो देव उसमें सब जगह प का नाम पढ़ गया, अर्धमागदी, इसमें और विसेस्ता है, अर्धमागदी कैसे हो गई, क्योंकि जब दिभुध्वनी खिरती है, तो आधे जगह तक तो दिभुध्वनी की आवाज पहुचती है, और आधे जगह तक वो पहुचाते हैं, मागध जाती के देव, इसलि कि उसका नाम अर्धमागदी पढ़ा है, और भी स्रोता गण को गणधर समझाते हैं, और फिर जब किनी को प्रशन होते हैं, तो वे गणधरों से प्रशन पूचते हैं, और गणधर उनके जवाब देते हैं, भगवान नहीं देते, ये भी विसेस्ता है, कई बार ऐसा भी ह होता है, कि कई स्रोता गण भगवान को देखते हैं, तो और अपने मन में प्रस्न होते हैं, तो उनके समाधान पोड़े मन उससे भी हो जाते हैं, लेकिन विसेस्ट संकाय गणधरों से करते हैं, और गणधरों का जवाब देते हैं, और कई गणधरों में ऐसी बिसेस्ता हो करोडों मनों से एक entranceά 60 पूँछें जाज वेजुनेकर अरवों लोगों के सब के प्रस्न एक साथ सुन एक साथ सुन के एक जवाब देंगे और सब कर समयधन हो जाता जेवी इस तरह की विशिडा होती है और इकramble बहुत बाते है अब इतनी बताना उतनी कम हैं लेके निदि आप बहुत पूछेंगे तो हम बढ़ताने को पैठे तो आगे बढ़ते हैं आपने जो काता है ना गनधर का कोई रॉल होता है इतना बड़ा रॉल होता है इसलिए जो लोक में कहते हैं न ये गणधर की गाधी, गणधर की गाधी, इसलिए तो कहते हैं कि गणधर ही तो सुनाते हैं न सब कुछ, भगवान की दिपध्ध्वनी होती है, उसको पहले तो उसमें भी हाँ एक बात बताने वाला था, ये अनंत पदार्थ हैं, वो पूरे समाउस्रान की रचना तो कोवेर करते हैं, परन्तु माने सम्वी की रचना इंद्र करते हैं, ऐसा क्या? जैसा क्योँ? एसा इसलिए कि कोवेर होता है सामाने व्यक्ती, समझो और इंद्र होता है विसेश। जो किसी का प्रश्म है जो पूछेंगे तो बताते तेंगे गोर पूँछेंगे तो रहते हैं का अज़ी गोलीये ए बनस्य के साथ लिए नहीं तखी रहते हैं यार्थी नहीं जंदर वी जाते हैं को जो मनश्य वाले हमाने काया वाले मनश्यों हिता है कै और आतम त्रब के नहीं प्रक्षेट जिवा थे तुबर्ट के लिए नाख्षी जीवा था अई पहले जब दॉन में जिएए भीयाँ अगला प्रसना है वहां क्या महत्थुर ये और ब्रखषे का क्याया महत्वार कोई अधर मुआ और थाहिए नहीं। जो भी तीर्थंकर होते हैं, जिस ब्रक्ष के नीचे उनको केवल ग्यान प्राप्त होता है, जो बट ब्रक्ष हो जए कोई ब्रक्ष हो, उस ब्रक्ष अर प्रकार के कोई ब्रक्ष हो और ब्रक्ष का नाम पढ़ जाता है असोग ब्रक्ष का मतलब है, जो शोक का हरण कर दे, ये इसे इस प्रफवी कायख होता है, ये एसा तुब्रक्ष उनके हरे लिखंग करके पाय जाता है। अब अगला प्रस्न है बाणी को सर्वांग से निकलती है ना या सर्फ मुख से यह वाली वात अपनी हो गई अब एक परची पर आये हैं किसी के चार प्रस्न पर लिखकर किसी ने पोटो फिच के वेजे हैं तीर्थंकर को केवल ज्यान के परशाद आहर क्रिया होती है क्या नहीं होती केवल ज्यान होने के बाद आहर वाला काम ही नहीं है तो स्वेतामबर मत में चलता है जो उनकी कवल आहर होता है लेकिन इस तरह की वास्ता में कोई नहीं क्योंकि उनकी इस तरह की कोई बाधा होती नहीं और तो और यदि कोई आठ वर्स की उम्र में केवल ज्यान प्राप्त कर लें आठ वर्स की उम्र में और तीरसंकर बन जाएं और मालो उनकी आई हो एक कोटी पूर्व की इतनी बड़ी आई हो और पूरे काल में वो तीरसंकर बने रहें तो पूरे काल में आहार ग्रहन नहीं क एक पूर्व होता है, तो एक कोठी पूर्व होता है, इतनी बड़ी आयू हो और भी आठ वरस की आयू में धी ₹ужешलने के तीरसंकर बन गए हो तब उनके पूरे जीन काल में आहार नहीं होगा। इसा हम रहता खिरे नरहा हो चुपता है। को यही है तो हादे लिएों प्रशन सहुटा नकार। कुछ प्रस्नी है? हाँ, दो प्रस्नी है. सवना जी. आवाज आ रहे है? आ रहे है. बिलकुल आ जी. हाँ. दिवेद्वानी कितनी बार खिरती है दिन में? भगवान की दिवेद्वानी कितनी बार खिरती है? कि इसमें निखार में दो प्रमान मिलते हैं एक प्रमान के लिए जास्तर में दो प्रमान मिलते हैं और एक प्रमान के अनुसार चार बार खिरती हैं कि दोनों प्रमान मिलते हैं तो अपन किस को क्या वह हो अपने हाथ में जुवाचारी उने लिखा है तो अपन ऐसा सब प्रगार से मल हैं लेकिन इनके अलावा भी यदि कोई चक्रवा पर ती नरानव स्वेसल महापुरुस प तो आपने पहले बोला कि जब लूला लंगडा वो भी अच्छा हो जाता है तो जो अभवे होता है तो वो वो अंधा कैसे हो तकता है वो भवय कुछ को देखकर जो आगे नहीं जा सकता तो वो अंधा कैसे हो सकता है समय अशलने बहुत बढ़ी आपका प्रस्ते है के अन्य जो वो तो थायू हो जाते है पर भवय के लिए ये जा पास्खिलिटी सी हुई कि वहाँ पर उसको देख तो अंधा हो जाए वास्ताव में अंधामा होता है और मने नौबत ही नहीं आती कि वहां पर देख ले वो तो लेकिन इतना जरूर विसेश्थ है कि ऐसा वहां का क्योंगी अभबे जीर जो है पर समयक प्राप्त नहीं होना 100% गैरंटी है लेकिन अधी और वो सिर्दे गए देख ले जिसकी विसेश्था कही थी तो वहां पर देख ले तो अंधा हो जाएगा लेकिन होगा नहीं क्योंकि वहां देखे गई नहीं होगा लेकिन अन्य जो जीव हैं उनका जो अच्छा होन काशनता है तो होता ही हे इतनी विस्ष्टा है कषड़ करоме मुझे पूछना था के देवेड ने कितने देब तक होती हुट ऑप्र में डिउरेस्द कितना रहता है इसका इसका अचा अचा यक अचा यह भी होती है तो नगाता अगद्य तक अपने जो भुच होती है उसमें 24 गंटे की हो अई नहीं लगातार होती है 6 घडी मैं, एक घडी होती है चौविस मिनिट की अब आप लगा लेए, लगा लेइए छोविस मिनट की एक घडी है तो जह लगातार होगी कितने घंटे हो गए, कितने मिनट हो गए, तो 2जफी से जाता हो गए ना, जो कितने मिनट हुए, 24 x 22 हो नी एक सो चावालीस, अब ऐक सो चावालीस में भी हपां धेक हैं, तो 2जफी और जो कितने मिनट हुचे 12 जब एक वार खिरेगी तो लगाता रिकी और और जब भी हर वार खिरेगी तो इतनी देर तक खिरती अब अभी अपने पास अपने पास अपने पास अपने चार निड़ बचे हैं एक प्रश्ना है कि प्राइबा अजी चेप्राइब भाईया जी मुझे पूछना तक 20,000 तक कि पहली भूमी आते 50000 सीडियों के बाद तो उसके बाद फीर बिड़ोमी तीसरी भूमी इनकी सीडियां भी तो होतीaking टो और तो वह कैसे नहीं नहीं देखिए ऐसा है कि जो 20,000 सीडियां पन चड़ गए ना पीस अजार सीडियां चड़ने के बाद फिर फिर तो जो भूमियां है वो एक डम समझ लो तेर से रूप में एक जैसी तो पर फिर तो तो फिर तो उसता है कि लिएा लगग से सिडिया नहीं चोना लो तो एक के वा ड़न चैसे चलेके अ चले के हैंगा रच्टा से चले के अच्त ऊसके बाहिए ऑ पर उपर नहीं होती हूँ हूँ उसके बाद भाद सर्दे पर एसी है unmonth prob Age 6th Fast Shresthal पंडी जो जी ने पुछना चाहरा था कि जैसे विहार होने के बाद बगवाल तो वितरागी होते रागवेश रहीत होते हैं तो फिर आगे वो क्या देख के रुकते होंगे क्या उनकी वानी लोगों को देख के खेले अचा तो संबब नहीं है तो उसका क्या सवरूफ होगा जैसे जब विहार होता होगा उनका उसके बात की बात कर रहा हूं मैं सब्मोशन के बात विहार होता होगा तो उसकी क्या देख के वो रुकते होंगे या उनकी भानी खिरती होगी ऐसे क्या विश्टा होगी तो जब तीर संकर का विहार होता है तो विहार अपन को लगता है तूसरा उनका विहार भब्त जीवों के भाक्ट से होता है जहां पर जहां के जीवों के भाग्व का उदय आ गया है और वों खर्वों लोगों का जो एक साथ जो समोशन में होते हैं उन सभी के कल्यान का समय आ गया है तो ओटोमेटिक ही भगवान के तीर्थंकर के कदम उस तरह पड़ जाते है उनकी ना इच्छा है ना कोई उनकी प्लानिंग होती है कि इंदर कहता है कि भगवान आज उस देश में चलते हैं तो वहाँ चलो वहां के लोगों का कल्यान करो ऐसा नहीं है आटोमेटिक ही पहले बैठे रहते हैं, फिर खड़े हो जाते हैं, और पिर चलने लग जाते हैं, और पिर चलने लग जाते हैं, और पिर चलने लग जाते हैं, अनमुर्यारी ही होते हैं, केवली भगवान भी होते हैं, जिनको वहीं समोशन में केवल ज्यान हो गया, तो फे ल आप मुटेगे अंडले ता तने से जवायन कर सकतो हैं ताके जो प्रशन यहां है तस पंदर मड़ा कोवियों कहते हैं नियता है है। प्रशन का शेतन है लुच्छन की डीपाली जी, सब्सक्रापको शोला प्रशन की डीपाली जी तो लोगां की प्रशन है जासे वां है, जासे समभसरा दून होता है, तो वहां उपपर देखा है कि बहुत सारे कैवली भी एक सार्थ रहते है, बाकी से धनकर भगान के लख और वहार उपर कैवली रहते हैं, बहुत सारे. तो पहले गवली रहते हैं. पर पांच वर्स तक विद्धियार्थी अधियन करते हैं, और उसमें सोवे से पांच वजे से लेके रात के दस वजे तक वान कोई न कोई गतिविदी चलती रहती है, प्रावचन हो, कक्षाय हो, भक्ति, कुईयन, प्रावचन, सब माने गुरुदे उसलिक सीडी प्रावचन उसके बीच में अन्य गतिविदियों के समय पर तो टाइम थोड़ा व्यस्त रहता है, कारिकरों में जाना करना, बाकि अन्य समय जैसे बीच में इलतना भी टाइम बिलता है, तो उसको यूटिलाइस करके, अधिक्तम पढ़ने में ही समय निकालते हैं, तो कि जतना पढ़त करने से याद बना रहता है, तो यही है, हमारा इस में इंट्रeस्त से रुशी रहती है, तो अधिकतम पढ़ने, पढ़ने, पढ़ने का काम करते रहते हैं, जससे अभियास बना रहता है, हम जाहते हैं, कि आप लोग भी, किसी तरह का अभियास करें, समय निकालें, और आ प कल दे तनी स्कुविदाये हैं कि कही निए जाना घर बैठे बटन दबाओ और अपने आप ही कई प्रकार के विद्वान प्रकार के विष्डाय को ले के आपके घर में बैठे तईयार हैं तो अच्छे आराम से कई वार तौपन अपना काम करते-करते भी कभी प्रसमानियों की कहानी चला ली कभी अधियात्म का अप्रोच न सुन लिया और कोई विष्डाय कम जटे लहों तो उनको अच्छे से बैठके सावधानी पूरवा कौपी पे नोर्स बनाते हुए अधियन करें करना अन्यों का भी अधियन करें चार अन्यों का अधियन करेंगे तो ही हमारा जीवन संतुले तो होगा इसी एक अन्यों का अधियन करने से सच्छन होने के रश्ट होने के चांस है इसलिए चार अन्यों का बराबर बैलेंस बना कर अधियन करें तो हमारा जीवन दिवस्त रहेगा आप लोग इतनी देर तक बैठे और धैरी पूरवक सुना मुझे तो आप लोग को बस इतने टाइम इसमें रहना पड़ा तो या तो कई लोगों को अच्छा लगा होगा कोई संकोच में बैठे रहे होंगे तो पंडी जाई नहीं रहे है आप अप्या करें बैठे रहे होंगे तो जैसा भी लगा हो मुझे लगता है कि आपके छेहरे देखकर लगा रहा है आप लोग निश्चेत रूप से प्रसन्न है रदाविया है ऐसा और ही कभी आउसराएगा तो जलूर प्यास करेंगे इसी वहावना से रहा है और गनतान जी कोई बहुत अचाहिए तो कि इतना अदभूत शेशन वास्तों में बहुत मुश्किल है जैसी परिस करके चर्चा को सुनना और इतनी सरस चर्चा को सुनना अपने आम में बहुत बड़ी बात है पूरी अरहम कक्षा इंतरमेडियेट का यह जो बैच है जिस बैच में देश वरके सब अलग अलग जगहों के लोग हैं और सब प्रबुद्य हैं पहले से स्वाथिया करते हैं कर करते आ रहे हैं और बहुत अच्छे से कख्षा को द्वायन कर रहे हैं और पछले एक महिने से बराबर एक अक्षा इंतरमेडियेड वन की चल रही है तीन विशय से पहले हुए थे उप्योग का सो क्या है लक्षान और लक्षान अफास और ये चौथा विशयाज रिवीजन सहत समोशनन विशय का पुज़ा है, तो शनिवारों के इनकी परिक्षा होने वाली है, उसके लिए आप ये सब लोग पैयार हैं, और आपके द्वारा जो आज समोशनन विशय के सम्मधर शंकाएं थी, उन शंकाओं का भी समुचित और हम बैच की तरफ से आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत आभार, पुना एक बार ताली वजा करते हैं प्रभाई प्रविन जी का स्वागत करते हैं, अभिननन करते हैं, और आभार वेक्त करते हैं, आगामी काल में भी ज़ह हमें जरूर पढ़ेगी, तो स्थानों का, पीन लोग का, बहुत अच्छा चित्रा, बहुत बढ़िया, 25-26 मिनट की क्लिप्स पढ़ी ही है, बहुत अच्छा दिवेचन है, जिनको रूची हो, जानना हो, वहां से और विशो शुप से जान सकते हैं, बहुत-बहुत धन्वाद, आप सभी लोगों का, आ सब्सक्राब में जनवानी के विननात करते हुए इस कख्षा का समा पर करेंगे हाँ जूविदा, जावानी के ज्न्वानेतें, प्सुर्जे लोग कालोई, सोवानी मास्ततेंए, सदान देते ने, रेमू, नौबार लोगों कालोई, उज्ग अच्छा अच्छा झाल झाल चलिए एक और सुचना में देदू भाइप्रगेल जी के अभी एक नई कुछ तक पर्वे के संबंद में प्रकाशक्री समर्पण परिवार के द्वारा समय परिवार के द्वारा वो भी आप सभी लोगों तक जन्दी ही पहज जाएगी और समय सार व्याख्यान माला के समाप् समय, तरप के हमलोग जैए परिशर्चा सक्तरों तरफ करते हैं उस परिशर्चा सकत्र के दोरान डॉक्डोर वीरशागर जी इस बार रमारी परिशह कहें मैं विरशे शड़े के रूप्स होंगे लें आपको सब्सक्रेंट्य परिशहों माद्यकालीन सह UK झा और सकत्विप भी आदर्शत बुस्ट्रेंटुए हैं और दूसरे पन्देतभी के राईपुल में बहुत अच्छा काम चलते रहे हैं आदर डो प्थ्रकाराओं के अलावा भॉध ऐसे अंच्प्पी प्रशन होंगें क्यों नहीं होंगे और दीव चाडर जी भाई साहब का कमाल का शिरुक्षम है रस्तुति करण है गोविया मैं जानने को मिलेगा शत्रा तारिफ को गात्री आध्वजे से तरवोदर आहिन साथे करने पर सर्मस्ट्राइबन जी को प्रश्न था आपको एक पूछना था अधो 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 प्रश्न था आपको है अधो थे आधो अधो जैजनिक भेड ने प्ड़ाय कि इसमें नाटेशालाएं भी होती है कुए नात्रशाला होने का क्या फ्रियोजन है? प्रियोजन है के अडर हमेंवे होने जो आत्भूमिया देखी ना अात्ह फ्रियों में गूती है त्षट शकेश्च व्हञत्षित करने के लिए नात्रशाला है महा पर बहुत सारे लोग तो उसदीड अस्थान है बाप्ती काये हैं, बावनिया हैं, चुन्दर सुन्दर गार्डन जैसे जिस सब बने हुए हैं, बहुत सारे लोग तो इसी में उलज जाते फस जाते, जैसे हम कहीं पर भी जाते न, यात्रा करने, तो कई बार अपने इदर ओकर घूमने के लिए निकल जाते हैं, तो जो फसन अट्रेक्षन के और जिनको वास्ताओं में धर्म सुनना है निश्च दूप से आठी भूमी में जाके तर धर्म लाव लेते हैं तो देखो ऐसे ही है सब जगए फूल और कान्ट एक साथ है तो फसने वालों के लिए फसने वाली वस्ताएं भी है और कल्यान करने वालों के लि पर दोगिंगों की तासे लेता है तरी बात है एक साथ बोलिए जये जये